Welcome to Indian moms diary. आज Indian moms diary में मैं लेकर आई हूँ फिर से घर के ही सामानों से एक अनदर Activity. अगेन हमारी जो Activity है वो सिर्फ Alphabet या सिर्फ नंबर के लिए नहीं होगी, आप इसे मल्टीपल यूज़ में ला सकती हैं और इसके लिए भी आपको कोई एक्स्ट्रा एक्सपेंस करने की ज़रूरत नहीं है। I hope आपने हमारे पहले की भी वीडियो देखे हैं और जिसमें मैंने बहुत सारी Activity शेयर करी है, तो उसी रो में एक नई Activity शेयर करते हैं आज। और वीडियो शुरू करने से पहले सिंपल सी चीज़, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को हिट कीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन आते रहें, और अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हमें चाहिए Spoon, चम्मचे। बिल्कुल जो चम्मच आपके घर में है आप उसमें स्टील की चम्मच भी यूज़ कर सकती हैं, प्लास्टिक की अगर डिस्पोजेबल चम्मच आपके पास है तो डेफिनेटली आप उनका इस्तेमाल भी कर सकती हैं। ये Activity मैं आपको दोनों तरीके से करके बताती हूँ, स्टील की Spoon जो घर में अवेलेबल है प्लस प्लास्टिक की Spoon के साथ। तो शुरू करते हैं और इस Activity को आप numbers के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। numbers में number counting and number recognition, numbers को काउंट करना और पहचानना दोनों के लिए Activity यूज हो सकती है। Alphabet में भी ये Activity alphabet recognition, like alphabet को पहचानने के लिए भी हो सकती है और इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं कैपिटल केस और लोअर केस की आइडेंटिफाई करने के लिए। तो दोनों एक्टिविटीज़ आप ऑलमोस्ट चार तरीके से इस Activity को कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए सिंपल Spoon. Spoons को आप एक sheet पे ड्रॉ कर लीजिए, सिंपल जैसा आपको दिख भी रहा होगा साइड में वीडियो में। आप इसे हाथ से भी ड्रॉ कर सकते हैं, बहुत अच्छा शेप नहीं आ पाता अगर आप रख के करो। आप सिंपल एक Spoon का शेप होना चाहिए जिसे आप sheet पे पर्टिकुलरली ड्रॉ कर लीजिए। ड्रॉ करने के बाद अब आपको क्या करना है कि उन Spoon से, ये Activity मैं आपको numbers के लिए करके दिखा रही हूँ, तो जो Spoon आपने ड्रॉ करी हुई है उन Spoon पे आप स्मॉल स्मॉल से सर्कल बना दीजिए। ड्रॉ Spoon पे जो आपने पेपर पे बनाई है, like six five four three two. Again मैं सेम चीज़ रिपीट करूंगी, आप बच्चे को कौन से नंबर सिखाना चाह रहे हैं, one two five, one to ten, one to twenty, totally depend करता है कि आप क्या सिखाना चाह रहे हैं। मैंने यहाँ पे टारगेट किया है वन टू सिक्स। तो अब मैं हर Spoon पे मैंने बना दिए हैं छोटे छोटे सर्कल्स, किसी पे एक, किसी पे दो, थ्री फोर फाइव सिक्स। तो ये हो गई हमारी sheet रेडी। तो sheet पे हमें क्या करना था, Spoon ड्रॉ, ड्रॉ करनी है और छोटे छोटे सर्कल्स, आप ट्रायंगल्स बना सकते हो, स्क्वायर्स बना सकते हो, जो आपका मन करे काउंटिंग के अकॉर्डिंग वन टू सिक्स। अब हम आते हैं Spoon के पार्ट पे। तो यहाँ पर मैंने यूज़ किए हैं डॉट स्टिकर्स। मैंने इन्हें अपनी पहले भी कई Activity में यूज़ किया है। ये बहुत अच्छी चीज़ होती है, आप बच्चे को अगर घर में क्राफ्ट करा रहे हैं तो it's a very very beautiful thing और बहुत मल्टीपर्पज़ इसका यूज़ है। अब मैंने इन स्टिकर्स पे लिख दिया है one two three four five six. एक एक स्टिकर्स मैं यहाँ पे पील आउट कर रही हूँ और यहाँ पे स्पून्स पे उन स्टिकर्स को पेस्ट कर दे रहे हैं। तो अब हमारे पास छः स्पून्स रेडी हैं, one two three four five six के स्टिकर्स के साथ, और हमारे पास दो शीट्स भी तैयार हैं जो कि स्पून के शेप में ड्रॉ हैं और जिनमें हमने काउंटिंग के लिए स्मॉल स्मॉल सर्कल्स बना दिए हैं। अब आप बच्चे को दे दीजिए एक्टिविटी के लिए दोनों शीट्स, प्लस आप उसे वो दे दीजिए स्पून का सेट। आप बच्चे को एक्सप्लेन कर दीजिए कि उसे क्या करना है, काउंट करना है और उसकी रिस्पेक्टिव स्पून यहाँ पर उठाकर रखनी है। अब बच्चे के लिए बहुत अच्छा फन होगा क्योंकि यहाँ पर वो numbers बिल्कुल अलग तरीके से सीख रहा है और एंजॉय कर रहा है। वो one two three four count करेगा, फोर की स्पून उठाएगा, थ्री की स्पून, टू की स्पून, जिन जिन पे भी नंबर लिखा है। तो मैं इसे समराइज कर देती हूँ। एक शीट आप बनाइए जिसपे आप चम्मच या स्पून को ड्रॉ कीजिए, उस ड्रॉ की हुई चम्मच पे आप सर्कल्स या कोई भी छोटा सा ऑब्जेक्ट बनाकर काउंटिंग के लिए वहां पर आप बना सकते हैं one two six, one two ten. अब दूसरे साइड आप ले लीजिए स्पून्स। स्पून्स में यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिए हैं छोटे छोटे स्पीक स्टिकर्स जिन पे मैंने लिख दिए हैं numbers. बच्चे को ये दोनों चीजें करिए, वो इसे मैच करेगा, काउंट करेगा और वहां पर रखेगा। बच्चों के लिए बहुत बढ़िया एक्टिविटी है, फन तो है ही, आपके लिए भी कोई एक्स्ट्रा एक्सपेंस नहीं जा रहा है। बच्चे के लिए एक हैंड आई कोऑर्डिनेशन, वो इससे काउंटिंग सीख रहा है, तो ये एक मल्टीपर्पज एक्टिविटी है। सेम एक्टिविटी आप कर सकते हैं नंबर रिकॉग्निशन के लिए। अभी अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है, काउंटिंग नहीं समझ पा रहा है, आप ढाई साल तक के बच्चों से भी ये बहुत आराम से करा सकते हैं। तो आप सेम स्पून पे भी वन लिख दीजिए और जो आपने स्पून ड्रॉ करी है उस पर भी वन लिख दीजिए। जो बच्चा नंबर रिकॉग्नाइज कर पाएगा, वो वन की स्पून वन पे, जहाँ पे टू लिखा है टू की स्पून, तो वो मैच करा सकता है। अब हम आते हैं इस एक्टिविटी के दूसरे पार्ट पे। यहाँ पर मैं इसे अब्राम को सिखा रही हूँ Alphabet. अब यहाँ पे मैंने इस्तेमाल की है प्लास्टिक की स्पून्स। अगर आपके पास ये डॉट स्टिकर्स नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, तो घर में जो प्लास्टिक की स्पून्स होती हैं आपके पास डिस्पोजेबल हैं, बहुत बढ़िया है, नहीं तो जो आप बॉक्सेस कंटेनर्स खरीदते हैं उनके साथ भी स्पून आती हैं, तो आप उन्हें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और सिंपली मार्कर से आप यहाँ पे numbers, लेटर्स जो लिखना चाहें वो मेंशन कर सकती हैं। तो अब मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं प्लास्टिक की स्पून। प्लास्टिक की स्पून पे मैंने लिखा है A B C D E, जिससे मैं उसे अभी तक ई तक टारगेट कर रही हूँ उसको रिकॉग्नाइज कराने के लिए। सेम स्पून मैंने ड्रॉ करी है, उन पे भी मैंने A B C D E लिख दिया है। अब मेरा बेटा क्या करेगा कि उसे मैंने स्पून्स दे दी हैं, शीट दे दी है, एक्टिविटी एक्सप्लेन करा दिया, उसे Alphabet मैच कराना है। तो अगेन Alphabet रिकॉग्निशन के लिए ये बहुत ही बढ़िया एक्टिविटी है। सेम एक्टिविटी आप कर सकते हैं lower case upper case match के लिए। उसमें आप क्या करेंगे, अब थर्ड एक्टिविटीज को कैसे करेंगे आप, तो आपने स्पून जो ड्रॉ की वहाँ आप कैपिटल ए लिख सकते हैं और स्पून जो आपके पास एक्चुअल स्पून है उस पर आप स्मॉल ए लिख सकते हैं। तो उसे कैपिटल ए को स्मॉल ए से मिलाना है, कैपिटल बी को स्मॉल बी से मिलाना है। तो ये एक एक्टिविटी बहुत बढ़िया हो जाएगी small letter and capital letter recognition के लिए भी।
तो ये Activity हम एक्चुअली चार तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले नंबर रिकॉग्निशन, आप दोनों जगह ड्रॉ की हुई Spoon पर भी और Spoon पर भी सेम नंबर मेंशन कीजिए। दूसरी काउंटिंग, तो आप ड्रॉ की हुई Spoon पे कुछ ऑब्जेक्ट्स बना दीजिए जिन्हें काउंट किया जा सके, लाइक मैंने सिंपल डॉट बनाए हैं, और Spoon पे आप स्टिकर्स लगा दीजिए नंबर के, तो काउंट करना है और मैच कराना है। थर्ड Activity आप कर सकते हैं Alphabet रिकॉग्निशन के लिए। यहाँ पर आप सेम Alphabet अपनी sheet पे लिख सकते हैं, सेम Alphabet आप Spoon पे लिख सकते हैं और मैच कराइए। फोर्थ Activity आप कर सकते हैं lower case and small, sorry capital and small letter के आइडेंटिफाई के लिए। तो एक जगह आप लिखिए कैपिटल ए और Spoon पे आप लिख दीजिए स्मॉल ए। अब उसे मैच कराना है स्मॉल ए को कैपिटल ए से, कैपिटल बी को स्मॉल बी से। तो सेम Activity आप चार तरीके से यूज कर सकते हैं, कोई एक्स्ट्रा एक्सपेंस भी नहीं है, प्रिपरेशन टाइम भी बहुत कम लगेगा। जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि बच्चों को प्रिपरेशन में डेफिनेटली इन्वॉल्व कराइए। जब मैं ये Activity कर रही थी तो मैंने डेफिनेटली अब्राम को भी उसमें इन्वॉल्व किया था, लाइक स्टिकर्स मैं उससे कह रही थी कि वो पील करे और Spoons पे पेस्ट करे। तो छोटी छोटी चीज़ें, इससे बच्चों का एंटरटेनमेंट भी होता है, वो आपके साथ इन्वॉल्व होते हैं, उन्हें Activity करने में भी मज़ा आता है और आप भी बहुत खुश होकर एक हैपनिंग मॉल में ये चीज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको अगेन ये मल्टीपर्पज़ Activity अच्छी लगी हो। अगर आपको Activity अच्छी लग रही है तो डेफिनेटली लाइक बटन पे हिट कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिए। आप अपने पास इसे डाउनलोड करके भी रख सकते हैं सो that कि आप इन फ्यूचर इस Activity को यूज़ कर सकें। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है indianmomsdiary। और हमारा चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Happy parenting.